हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप लोग अपना कीमती वक्त निकल कर आते हैं वीडियो देखने के लिए, उसके लिए तो बहुत बहुत थैंक यू आप लोगों को बोलना चाहूँगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले सारे नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को टाइम पर पहुंचा पाऊँ, नहीं तो लेट हो जाने से कभी कभी क्या होता है कि दिक्कत हो सकता है। मैंने आप लोगों को बोला था कुछ दिन पहले ही वीडियो बनाकर कि रेल विकास निगम लिमिटेड आपका पैसा डबल कर देगा। अगर आप देखोगे, हम्म, यहाँ पर ही मैंने आप लोगों को वीडियो बना, हाँ ये देख लीजिए, दो दिन पहले ही मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर बताया था, यहाँ पर 80% ऊपर जाएगा या फिर 80% डाउन जाएगा, यहाँ देख सकते हो, ठीक है, अप जाएगा डाउन जाएगा। रेल विकास निगम लिमिटेड का टारगेट मैंने आपको साफ साफ वीडियो स्टार्ट होते ही बोला था, भाई आपका पैसा एक साल में डबल समझो, आराम से डबल समझो। और ये दो तीन दिन के अंदर ही ये 50% तक का रिटर्न निकाल के दे दिया मज़े में। और समझ लो 50% आपको आने वाले आठ महीने नौ महीने में मिल ही जाएंगे, आराम से मौज करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा मेरे भाई, ठीक है, क्योंकि आपने मान लेते हैं कि नाइन्टी रुपीज़ में ख़रीदा, नाइन्टी में ख़रीदा, तो एक स्टॉप लॉस रख लो कि भाई सौ रुपये का तो मेरा स्टॉप लॉस है। पूछो क्यों, ये दस रुपये तो मैं लेकर ही जाऊंगा, और ये जो नाइन्टी रुपीज़ वाला ये, ये जो मेरा कैपिटल है इसको तो मैं सेफ रखूंगा ही रखूंगा, तभी तो कल के डेट में दोबारा मौका मिलेगा। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि एक ऐसी कंपनी है जो डूबने वाली है, जिसे लोग पेनी स्टॉक समझ के खरीदते हैं और वो डूबने वाली है, और कभी ट्रैप में मत फंसेगा। तो क्या होता है, नॉलेज मिले तो रख लेना चाहिए अपने पास, ज़्यादा काम देगा। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले दिनों में सारा अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। ऑलमोस्ट ऑल टाइम लो पे देखने को मिल रहा है। पहले तो इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया था, बहुत क्या मतलब बहुत तगड़ा रिटर्न निकाल के दिया था, six to seven thousand percent तक का रिटर्न निकाल के दिया था। और आज के रेट में अगर आप देखोगे तो जहाँ से ये स्टॉक आया था, मतलब वहाँ उससे भी नीचे प्राइस में आपको देखने को मिला। और लोग इसी को ख़रीद लेते हैं तो फिर क्या होता है कि फंस जाते हैं वो लोग। और बहुत नीचे ये स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है ज़ीरो पॉइंट वन नाइन डॉलर में। एटी टू परसेंट ये स्टॉक गिरा हुआ है। बेड बाथ कंपनी का नाम है। नैस्डैक आपको दिख रहा होगा, नैस्डैक का मतलब होता है कि ये अमेरिकी, अमेरिका की कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है। हमें क्या है, सीखने को कहीं से भी मिलता हो तो हमें सीख लेना चाहिए। ये कंपनी बोल रही है यहाँ पर बेड बाथ कि भाई इसका प्लान है लिक्विडेट करने का ऑल इन्वेंट्रीज। इन्वेंट्रीज क्या चीज़ होती है वो मैं आपको बताता हूँ और आगे पढ़ लेते हैं। And go out of business, ये अपने जितने भी इन्वेंट्रीज हैं ये उनको बेचना चाहती है और बिजनेस से बाहर जाना चाहती है। इन्वेंट्रीज का मतलब होता है वो सामान जो आपके कंपनी में बचा हुआ है, जिसका हक केवल आपका है, ठीक है। तो इन्वेंट्री का मतलब हो जाता है कि आपके घर के अंदर मान लेते हैं कि फर्नीचर है या फिर फ़ैन है, फ्रिज है, टेबल है, कैलकुलेटर है, मशीनरी है, मोबाइल है, तो ये हो जाते हैं घर के अंदर। अब कंपनी के अंदर क्या होते हैं भाई, कंपनी के अंदर गोडाउन होते हैं, गोडाउन के अंदर रॉ मटेरियल होता है, कुछ फिनिश गुड होता है, उसके अंदर मशीनरी वगैरह होता है, कुछ टेक्नोलॉजी वगैरह हो जाता है, और उनके पास जो, जो भी सामान है वो सबको बेच देंगे। समझ रहे हो? इन्वेंट्री मतलब वो सामान जो कंपनी के अंदर होता है, सामान।
वो सबको बेचने के बाद क्या होगा, वो कंपनी बाहर चली जाएगी, मार्केट से बाहर चली जाएगी वो। तो ये खबर आया है बिल्कुल अमेरिका से। इससे ये पता चलता है कि हमें इंडिया में भी किसी स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिल रहा है और पहले उसने अच्छा परफॉर्म किया है और अभी वो गिर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमें उसे खरीद लेना चाहिए, हमें दूर रहना चाहिए। कभी भी कुछ भी हो सकता है। जिस तरीके से ये कंपनी बैंकरप्ट हुआ है, आने वाले दिनों में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो बैंकरप्ट, बैंकरप्सी जो होता है, ये समझिएगा, बैंकरप्ट का मतलब होता है कि भाई आपके पास पैसे ही नहीं है देखने के लिए, आपने जो लोन लिया ना वो पैसे वापस करने के लिए है नहीं, तो भाई बैंक वाले जहाँ से आपने लोन लिया वो तो आपको बोलेंगे कि भाई लोन वापस करो, तो इनके पास पैसे नहीं होते, तो इनको सारा सामान बेचना पड़ जाता है। जो बताया जा रहा है 240 मिलियन डॉलर का इनके पास लोन है, देख सकते हो बहुत ज़्यादा लोन है भाई, कंपनी के वैल्यू से ज़्यादा लोन है। और जब बैंक्रप्सी की खबर आती है ना तो वो स्टॉक एकदम लोअर सर्किट में आ जाता है, लोअर सर्किट में। वो मतलब समझो कि आप फंस गए, आप फंस गए, आप बेच भी नहीं सकते उस कंपनी का शेयर। जैसे कि बिरला टायर में खबर आया था, बिरला टायर में खबर आया था कि बिरला टायर बैंकरप्ट होने वाला है, तो फिर उसको बैंक्रप्सी से हटा दिया गया, ठीक है, हो सकता है उसने लोन वापस कर दिया गया होगा। बजाज हिंदुस्तान शुगर में भी ये खबर आया था कि वो बैंकरप्ट होने वाला है, देख सकते हो। एसबीआई ने बोला था कि भाई इसको इंसॉल्वेंसी के लिए बोला गया था बजाज हिंदुस्तान शुगर, तो ये पैसा वापस नहीं कर पाया था, इस वजह से कंपनी को बेचो और मेरा पैसा वापस करो। देख सकते हो बजाज शुगर इंसॉल्वेंसी प्रोसेस, मतलब ये पैसा वापस नहीं कर पा रहा तो कंपनी को बेच के ये लोग पैसा ले लेंगे। लेकिन बजाज हिंदुस्तान शुगर ने किसी तरीके से अपने आप को बचाया। बिरला टायर के ऊपर भी ये खबर आया था, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। एक बार जेपी एसोसिएट या जेपी पावर के ऊपर भी आया था। तो अगर मान लेते हैं आपने जो कंपनी खरीद रखा है उस पर ऐसी कोई खबर आ जाती है, और या तो फिर मान लेते हैं कि क्या बोलते हैं हम कि जैसे अभी ब्राइट क्रोम में खबर आया है और जिस तरीके से शेयर होल्डर्स को नुकसान हो रहा है, तो कभी फ्रॉड बैंक्रप्सी से बच के रहना चाहिए, ठीक है। तो ये एक अपडेट रखो अपने पास कि ऐसा कोई भी छोटी सी खबर आती है तो आप दूर रहो, नहीं तो आपका सारा पैसा समझो कि ज़ीरो हो जाएगा, ऑलमोस्ट ज़ीरो हो जाएगा। सरकार, कानून, देश, आप कोई नहीं बचा सकते फिर आपको पैसे के डूबने से, कोई नहीं बचा सकता, आपका पैसा डूबेगा ही डूबेगा, एक ही ऑप्शन होता है वहाँ पर। इसलिए इसलिए किसी भी कंपनी को खरीदने से पहले उसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट देख लो कि कंपनी के पास डेट कितना है, कितना लोन है, मार्जिन कितना आपको देखने को मिला है, कैश फ्लो कितना है, कैश में भी दो तीन कैश फ्लो होते हैं, पीवी रेशियो कितना है, पी रेशियो कितना है, बुक वैल्यू कितना है, प्राइस मल्टीपल कितना है। ये सारी चीज़ अगर आप देख के खरीदते हो तो हो सकता है कि आपको नुकसान होने से बच जाए और आपका कंपनी अच्छा हो। तो फाइनेंशियली सब कुछ देखो उसके बाद खरीदो, केवल पैसा ही नहीं दिमाग भी लगाओ Stock Market में, थोड़ा सोचो समझो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये सारे वो आ, ये सारे वो मतलब इक्विपमेंट हैं जिसको अगर आप देखते हो किसी कंपनी में तो आपका पैसा भी सेफ रहेगा और पैसा ग्रो भी होगा। और अगर आप Stock Market में नए हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका demat account bilkul free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।